Hello students, तो आप लोगों का आज air force का एग्जाम हो चुका है। हमारे पास अभी तक बच्चों के जो क्वेश्चंस आए हैं वो हमने नोट डाउन करे हैं और उनको हम आपके सामने लेकर आए हैं ताकि आप लोग अपने आंसर्स भी क्रॉस चेक कर लें। दूसरा, जिन बच्चों का भी एग्जाम है उनके लिए ये फायदेमंद हो सकता है। सो सबसे पहले अगर चैनल अभी तक भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए आने वाली और अपलोड्स के लिए, वीडियोस के लिए, एंड बेल आइकन को आप लोग प्रेस कीजिए। जैसा कि बच्चों ये दो पेपर हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं और आज हम तीसरा करने जा रहे हैं। तो एक ओवरव्यू है कि आपका जो पेपर है वो बहुत ही इजी पैटर्न पे आ रहा है। इजी आने का मतलब क्या है कि इजीली बच्चा 25 में से 18 से 20 के बीच में क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकता है। That means physics भी इजी आ रहा है, आपका कट ऑफ ऊपर जाएगा। पिछली बार आपका कट ऑफ 27.75 गया था, तो इस बार उम्मीद है कि आपका कट ऑफ बढ़ेगा। बढ़ने में भी जो मेरी एक्सपेक्टेशंस है 30 से ऊपर नहीं जाएगा, ये समवेयर 30 के आसपास ही आपका रहेगा। तो पेपर इजी है, कट ऑफ का बढ़ना ऑटोमेटिकली होगा ही होगा। तो चलिए आज जो एग्जाम हुआ है हम लोग उसको डिस्कस करते हैं। देखिए, मेरे पास जो बच्चों ने रिव्यू भेजे हैं उसमें सबसे पहला क्वेश्चन बच्चों ने दिया है कि एक इंटीग्रेशन से आया था, इंटीग्रेशन log x dx। तो बेटा देखो, यही इंटीग्रेशन आपका 14th के भी एग्जाम में आया था, लेकिन फर्क क्या था कि वहां पर लिमिट्स दे दी थी 1 से 2 तक, यहाँ पर लिमिट्स नहीं दी है। तो तरीका वही सिंपल, 1 लेट कीजिए, ये आपका सेकंड फंक्शन है, ये आपका फर्स्ट फंक्शन है। क्या करते हैं आप, फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेशन सेकंड यानी x minus d by dx first function 1 upon x integration second function x, जो आया उसका फिर से इंटीग्रेशन, तो x log x minus 1 हो जाएगा और उसका इंटीग्रेशन x साथ में कोई कांस्टेंट c। आप चाहे तो x common ले लीजिए, log x minus 1 plus c which is your answer। ऐसे ही इंटीग्रेशन से आपका एक क्वेश्चन और आया है, वो आपका डेफिनेट इंटीग्रल से है। इंटीग्रेशन 0 से pi by 2 cos square x dx। कुछ बच्चों ने cos square x लिख के भेजा है, वहीं पर कुछ बच्चों ने 0 से pi by 2 cos 2x लिख के भेजा है। तो दोनों में से कोई भी हो, आसान है। देखिए, सबसे पहले अगर cos square x आ रहा है तो आप इस cos square x को 1 plus cos 2x upon 2 कह सकते हैं, क्योंकि cos 2x कितना होता है 2 cos square x minus 1, 2 cos square x बचेगा, डिवाइड हो जाएगा। इंटीग्रेशन आप आसानी से कर सकते हैं, 1 by 2 means x by 2, Cos 2x का इंटीग्रेशन sin 2x upon में 2 और एक आपका पहले ही 2 लिखा है तो 4, लिमिट आप पुट करेंगे 0 से पाई बाई 2। जब आप पाई बाई 2 रखेंगे तो pi by 4 plus pi by 2 पर सिर्फ बचेगा sin पाई जो होता है 0 माइनस लोअर लिमिट 0 और sin 0 0, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा पाई बाई 4। और अगर क्वेश्चन ये है आपका तो भी आसान है क्योंकि इसका इंटीग्रेशन आपको सीधे सीधे पता है sin 2x upon कितना हो जाएगा ये आपका 2, लिमिट्स 0 से पाई बाई 2। जब आप लिमिट रखेंगे तो ये बैठेगा sin pi upon 2 minus sin 0 upon 2, दोनों की ही वैल्यू 0 होती है। तो मेरे हिसाब से सही क्वेश्चन ये है, बट बच्चों ने ये लिख के भेजा था तो मैंने इसलिए इसे भी सॉल्व कर दिया है। इस तरह से इंटीग्रेशन से आपके दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक लिमिट से आया था क्वेश्चन आपका। लिमिट्स के क्वेश्चन में इन्होंने कहा था limit h tends to 0 6 plus h का whole square minus 36 upon h। वहीं कुछ बच्चों ने कहा है यहाँ पर प्लस की जगह माइनस है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आंसर इसी तरह से निकलेगा पैटर्न। तो बेसिक क्वेश्चन इस वेराइटी का था। हमने डायरेक्ट लिमिट रखी है 6 का स्क्वायर 36 माइनस 36 अपॉन 0, तो ये बैठ रही है 0 अपॉन 0। कौन सा रूल आप यहाँ पर लगाएंगे? एल हॉस्पिटल रूल, जिसमें आपको क्या करना होता है, ऊपर नीचे का डिफ्रेंसिएशन अलग अलग। तो ऊपर का डिफ्रेंसिएशन ट्वाइस 6 प्लस h upon में 1, लिमिट रखिएगा तो आंसर कितना हो जाएगा आपका 12। आपका जो पिछली बार भी क्वेश्चन आया था 15th में एक्स ग्रुप में लिमिट्स का, उसमें भी सीधे सीधे एल हॉस्पिटल ही लग रहा था। तो एल हॉस्पिटल पर बेस्ड एक क्वेश्चन अभी तक तीनों दिन आया है। एक क्वेश्चन आपका डिफरेंशिएशन से आया है। डिफरेंशिएशन में इसने हमें क्या दिया है देखिए बेटा, x is equals to t square दिया है, y is equals to t cube दिया है, d2y over dx2 इसने पूछा है, यानी डबल डेरिवेटिव। सबसे पहले आप यहाँ पे dx over dt निकालिएगा 2t, फिर आप dy over dt निकालिएगा तो ये आएगा 3t square. तो dy over dx आप सभी को पता है ये होता है dy upon dt dx upon dt, तो ये हो जाएगा 3t square upon 2t यानी 3 अपॉन 2t। लेकिन वो आपसे पूछ रहा है डबल डेरिवेटिव, तो x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन है लेकिन फंक्शन किसका है, t का, तो डिफरेंशिएशन तो हो जाएगा t का 1, बट साथ में dt over dx, और dt over dx की वैल्यू हम कहां से रख सकते हैं, यहां से रिवर्स हो जाएगी 1 अपॉन 2t, तो इस तरह से आपका आंसर होगा 3 अपॉन 4t। तो ये भी बहुत बेसिक सा ही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है।
तो चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका एक और डिफरेंशिएशन से ही पूछा था। क्या था ये क्वेश्चन आपका डिफरेंशिएशन में? Y is equals to 2x cos x plus x square sin x, और यहाँ पर आपसे वो dy by dx जानना चाह रहा था। वेरी सिंपल, दो फंक्शंस की मल्टीप्लाई है twice, first function differentiation second minus sin x plus second function cos x साथ में 2, डिफरेंशिएशन x का कितना होगा 1 प्लस, यहाँ भी बाय पार्ट्स करिए, x square sin x का differentiation cos x plus sin x और x square का डिफरेंशिएशन 2x, तो 2x sin x 2x sin x एक दूसरे को कट कर देंगे, यानी आंसर कितना आ जाएगा आपका, अगर आप cos x को कॉमन ले लेते हैं तो x square plus 2, यानी यही आपका आंसर होगा। देखिएगा क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से भी एक आपका बना था, बट इसमें भी बच्चों का जो मेरे पास आए हैं क्वेश्चंस अलग अलग तरह के हैं। कुछ बच्चों ने कहा है कि question cos 20 plus cos 40 plus cos 140 plus cos 160 की वैल्यू पूछ रहा है। वहीं कुछ बच्चों ने कहा है कि ये cos 20, cos 40, cos 60, cos 80 की वैल्यू पूछ रहा है। और कुछ स्टूडेंट्स का कहना है कि ये cos 20 plus cos 40 plus cos 60 plus cos 80 की वैल्यू पूछ रहा है। तो बेटा कोई सी भी पूछे, मैं आपको तीनों करके दिखा रही हूँ। देखिए 140 को 180 माइनस 40 कह सकते हैं, 160 को 180 माइनस 20 कह सकते हैं, cos 180 minus theta कितना होता है माइनस cos theta, तो ये बैठेगा माइनस cos 40 और वो बैठेगा माइनस cos 20, जबकि यहाँ पर cos 20 plus cos 40 पहले ही लिखा है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो आंसर क्या हो जाएगा 0, अगर आपका क्वेश्चन ये है। बट इन एनी केस आपका क्वेश्चन ये है तो यहाँ पर cos 60 की value 1/2, cos 20 as it is, 40 को 60 माइनस 20 कह सकते हैं, 80 को 60 प्लस 20 कह सकते हैं, मैंने शॉर्ट ट्रिक आपको बताई हुई है। 1/2 cos 3 into 20 जो कि हो जाएगा cos 60 जिसकी वैल्यू 1/2, तो आंसर हो जाएगा 1/4। बट अगर क्वेश्चन ये है तो इसमें अलग फॉर्मूला लगेगा। सबसे पहले cos 60 कितना होता है 1/2 प्लस, अब आपकी मर्जी, आप इन दोनों को पकड़िए या इन दोनों को, किसी को भी, आपके ऊपर डिपेंड करता है। Cos c plus cos d कितना होता है 2 cos c plus d by 2 cos c minus d by 2 plus cos 80 को आप लिख सकते हैं 90 minus 10, so 1/2 plus 2 into cos 30 √3 by 2 cos 10 Plus cos 90 minus theta sine theta. तो इस तरह से अगर देखा जाए 1/2 plus √3 cos 10 plus sin 10। अब देखना ये है कि ऑप्शन वो इसी तरह से छोड़ रहा है या इसको एडजस्ट कर रहा है, क्योंकि एडजस्ट भी कर सकता है। देखिए कैसे एडजस्ट करेगा, 2 से डिवाइड कर देगा और 2 से मल्टीप्लाई। ये वैल्यू हो जाती है किसकी, cos 30, ये वैल्यू हो जाती है किसकी, sin 30। तो 1/2 plus 2 cos A cos B plus sin A sin B, formula होता है cos A minus B का, यानी आंसर 1/2 प्लस 2 cos 20 भी हो सकता है। तो जो भी क्वेश्चन है मैंने तीनों आपके सामने सॉल्व कर दिए हैं, आप देख सकते हो जो भी आपका क्वेश्चन था आंसर इनमें से किसके अकॉर्डिंग है। ट्रिग्नोमेट्री से ही एक क्वेश्चन और आया है और ये क्वेश्चन जैसा कि हम देख रहे हैं 14 के एग्जाम में भी था, 15 के एग्जाम में भी था और आज भी है, बस डिजिट थोड़ा बहुत चेंज है। इसने वैल्यू पूछी है इसमें हमसे sine inverse sine 2 pi by 3। अब आपको पता होना चाहिए कि जो साइन इनवर्स x होता है इसका जो रेंज होता है वो माइनस पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2 के बीच में होता है, लेकिन यहाँ 2 पाई बाई 3 इस रेंज से बाहर जा रहा है, तो इस 2 पाई बाई 3 को पाई माइनस पाई बाई 3 आप लिखेंगे। साइन इनवर्स कितना हो जाएगा, साइन पाई बाई 3। यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेंगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बेटा, पाई बाई 3। नेक्स्ट बात आती है कोनिक सेक्शन से बच्चों ने बताए हैं कि 3 क्वेश्चंस आए हैं जिसमें से एक क्वेश्चन मेरे सामने है, देखिएगा उसने 16x square plus y square plus 24x plus 32y minus 9 बराबर 0 और इसमें आपसे ये रेडियस पूछ रहा है। तो सबसे पहले इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखिए x square plus y square, क्योंकि कोफिशिएंट 1 होना चाहिए, 16 अपॉन में जाएगा तो 3 अपॉन 2x, 8 3 24, 8 2 16 plus 32 यानी कैंसिल हो जाएगा, माइनस 9 अपॉन 16 बराबर 0, सॉरी ये 0 है। अब अगर इसे स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करें तो स्टैंडर्ड फॉर्म आप सभी को पता है, मैं लिख रही हूं यहाँ पर 2gx plus 2fy plus c बराबर 0, यानी g कितना है आपका 3, आपका f कितना है 1, सॉरी g कितना है 3/4, f कितना है आपका 1 और c कितना है माइनस 9/16। तो वो रेडियस पूछ रहा है जिसका फॉर्मूला आपको पता है g square plus f square minus c, तो कितना हो जाएगा अंडर रूट 9 by 16 plus 1 plus 9 by 16 which is under root 18 upon 16 plus 1। तो आप इसे कैंसिल कर सकते हैं। कितना आ जाएगा ये 2 9 18 और इधर हो जाएगा आपका 2 8 16। एलसीएम ले लीजिए अंडर रूट 17 अपॉन 8 आंसर। तो इसमें आपसे क्या पूछी गई थी? रेडियस। एक और क्वेश्चन आपका पूछा गया था कोनिक सेक्शन से, जिसमें बच्चों को एग्जैक्टली पॉइंट्स तो नहीं पता है, लेकिन उनका कहना है कि वो आपसे डिस्टेंस पूछ रहा था बिटवीन 2 पॉइंट्स। तो देखिए हमें डिजिट्स नहीं पता, मैं सीधे फॉर्मूला बता रही हूँ। अगर x1 y1 x2 y2 दो पॉइंट्स हैं तो इनके बीच की डिस्टेंस कैसे निकलती है? अंडर रूट x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। तो इस कॉन्सेप्ट पर भी एक क्वेश्चन आपका आया था। इसी तरह से एक क्वेश्चन आपका आया है अगेन डिफरेंशिएशन से, जो आपका 14th date में भी आया था, बस डिजिट चेंज करी गई है। क्या था उस डेट में देखिएगा, किसी सर्कल की रेडियस 4 दी गई है, change of rate of radius, radius त्रिज्या परिवर्तन की दर यानी dr over dt इन्होंने 0.01 दिया है एंड आपसे एरिया का रेट ऑफ चेंज पूछ रहा है, चेंज ऑफ रेट। तो आप देखेंगे d over dt area होता है पाई are square, solve करेंगे 2 pi r dr over dt तो is equals to 2 pi r के प्लेस पर 4 एंड यहाँ पर 0.01, तो ये कितना आ जाएगा 0.08 पाई आंसर। चलिए तो देखिएगा अगला क्वेश्चन आपका पीएनसी से था। इस पीएनसी के क्वेश्चन में इन्होंने हमसे कहा था 2np3 is equals to 100 into np2, then what is the value of n। Solve करते हैं, ये हो जाएगा 2n factorial upon 2n minus 3 factorial is equal to 100 into n factorial upon n minus 2 factorial. Factorial एक कम होके खुलता है, so 2n, 2n minus 1, 2n minus 2 और 2n minus 3 cancel हो जाएगा, 100 into n, n minus 1, n minus 2 cancel हो जाएगा, n से n cancel, 2 से ये कैंसिल होगा 50। सॉल्व करिए इंटू इसकी 4n square minus 6n plus 2, 50n minus 50 उठा के इधर लाते हैं, 4n square minus 56n plus 52 is equal to 0। 4 common लीजिए, n square minus 16n, 4 1 4 4 sorry 14n plus 13। Factor अगर करेंगे तो इसके n minus 1 n minus 13 आएंगे। अब आप ये देखिए यहाँ पर कि अगर n को 1 लेते हैं, 1 ले रहे हैं, तो ये वाला नंबर कभी भी इससे छोटा नहीं हो सकता, यानी आंसर क्या होगा, n is equal to 13, because 1 possible नहीं है। इसी तरह से एक क्वेश्चन आपका प्रोबेबिलिटी से पूछा गया है। उस क्वेश्चन में आपका कहा गया है कि कोई एक कॉइन है, उसको 6 टाइम्स टॉस करा है। कुछ बच्चों का कहना है 6 की जगह 4 टाइम्स, तो मेथड तो एक ही है, और वो कह रहा है इसमें 2 टाइम्स आपको हेड मिल जाए, इसकी प्रोबेबिलिटी बताइए। करते हैं सॉल्व। हेड आने की प्रोबेबिलिटी 1/2, टेल आने की प्रोबेबिलिटी भी 1/2 है। 6 टाइम्स टॉस कर रहा है यानी n बराबर 6, वो चाह रहा है 2 बार हेड मिले यानी r बराबर 2, तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन लगाएंगे। Probability x is equals to 2, nc2 62, p to the power 2 and q to the power n minus r, यानी 6 minus 2 4। 62 की वैल्यू आप सभी को पता है कितनी होती है, 15, और ये हो जाएगा 1/2 की पावर 6 जो कि होता है 64। So your probability is 15/64। अगर वो 4 टाइम्स कर रहा है तो 6 की जगह 4 आ जाएगा, बाकी कैलकुलेशन यही है। चलिए एक क्वेश्चन और आपका प्रोबेबिलिटी से ही पूछा गया है। इस प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन में इन्होंने कहा है कि पैक ऑफ कार्ड्स, ताश की गड्डी में से 1 कार्ड निकाला गया है, 1 कार्ड is drawn, और आपसे पूछ रहा है प्रोबेबिलिटी बताइए। किस बात की प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता बतानी है कि that it is a king, कि वो बादशाह हो। तो हमने कहा प्रोबेबिलिटी is equal to 52 पत्ते होते हैं ताश की गड्डी में, एक कार्ड निकालना है, सैंपल स्पेस 52C1, और वो कैसा होना चाहिए, किंग। टोटल किंग होते हैं 4, 4 में से कोई भी एक आ सकता है, यानी 4/52, तो आंसर है 1/13। एक क्वेश्चन नेक्स्ट इसमें पूछा गया है बाइनोमियल थ्योरम से। क्या था वो क्वेश्चन आपका बाइनोमियल थ्योरम? आपसे मिडिल टर्म पूछ रहा है। किसमें पूछ रहा है middle term? X square minus 2 upon x cube to the whole power 11 में। करते हैं सॉल्व। बेटा होल पावर अगर 11 है तो इसके अंदर नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे, 12। यस और नो? यानी कितने मिडिल टर्म होंगे, 2। कौन कौन से? एक तो आपका t 11 plus 1/2 और एक आपका t 11 plus 3/2, यानी कितना, 6 टर्म। 6 को आप 5 प्लस 1 लिख सकते हैं और इधर आप 7th term 6 plus 1। Formula आप सभी को आता है NCR x to the power n minus r और a to the power R। And इसी तरह से इसे सॉल्व करेंगे तो 11 c 6 x square की power 6 minus 2 upon x cube की पावर, सॉरी इधर 5 आएगा और इधर आपका 6। अब क्योंकि मेरे पास ऑप्शंस नहीं है तो मैं इन्हें सॉल्व नहीं कर रही हूँ, आपके सामने एग्जाम में ऑप्शन थे तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आइडिया हो जाता है कि कौन सी वाली एक्स पावर में वो पूछ रहा है। बेसिकली पैटर्न मुझे आपको बताना है, मेमोरी बेस्ड ये क्वेश्चन है, हो सकता है थोड़ा बहुत डिजिट्स का चेंज हो बट तरीका यही है इनको करने का। एक क्वेश्चन आपका डिटर्मिनेंट से पूछा गया है, बहुत आसान है, जिसको कंसेप्ट्स पता है उसको वो क्वेश्चन लिखना भी नहीं था, डायरेक्टली सॉल्व था। बताते हैं क्या है ये क्वेश्चन। एक डिटर्मिनेंट दिया था 1 log base e log base 10 10 5 5 5 1 under root pi और ये पाई, इसकी वैल्यू पूछ रहा है। देखो बेटा, बेस और नंबर जब भी सेम होता है वैल्यू होती है 1, बेस और नंबर जब भी सेम है वैल्यू 1। सेकेंड कॉलम से आप 5 को कॉमन लेंगे तो पहला कॉलम भी 1 1, सेकेंड से 5 कॉमन लिया 1 1, थर्ड लिखने की जरूरत ही नहीं है, दो कॉलम सेम है तो आंसर कितना हो जाएगा 0। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मैट्रिक्स से, मैट्रिक्स एडिशन से क्वेश्चन था। एक मैट्रिक्स इन्होंने ए दी है जो बच्चों का बताना है, डिजिट्स चेंज हो सकती हैं, बेसिक वैरायटी देखिएगा -1 3 2 4 और दूसरी मैट्रिक्स बी थी 1 1 2 0। वेक्टर एडिशन यानी A plus, sorry matrix addition A plus B पूछ रहा था। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स जुड़ते हैं -1 प्लस 1 0, 2 plus 2 4, 3 plus 1 4, 4 plus 0 4 is your answer. इसी तरह से एक क्वेश्चन और आया है आपका मैट्रिक्स से। ये क्वेश्चन क्या कहता है आपका, इन्होंने हमसे कहा था कि अगर कोई सिंगुलर मैट्रिक्स है, कोई सिंगुलर मैट्रिक्स है A, suppose A is a singular matrix, तो आपसे A adjoint A पूछ रहा है कितना होगा। देखिए बेटा, हम लोग पढ़ते हैं A inverse adjoint A upon determinant A। यहां से अगर हम A की इंटू दोनों साइड्स कर दें तो A inverse हो जाता है I, यानी A adjoint A is equal to determinant A into I। लेकिन उसने ये कैसी मैट्रिक्स दी है, सिंगुलर। सिंगुलर मैट्रिक्स कौन सी होती है जिसका डिटर्मिनेंट 0 होता है, यानी A adjoint A कितना आ जाएगा 0, जिसे हम क्या बोलते हैं, नल मैट्रिक्स। तो इस तरह से मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट से आपके जो बच्चों ने बताया है 3 क्वेश्चंस थे। ये क्वेश्चन बच्चों ने हमें लिख के भेजा है कि फंक्शन से था, उन्होंने कोई फंक्शन दिया था fx बराबर x upon x minus 1 और वैल्यू fa upon f 1 upon a minus x। ये जिस भी बच्चे ने मुझे भेजा है उसका कहना था कि समसॉर्ट कुछ ऐसा ही था, हो सकता है नीचे डिजिट चेंज हो, तो बेसिकली हमें वैरायटी समझनी है इसलिए मैं इसे सॉल्व कर रही हूँ। जब आप एफ ए निकालेंगे तो a upon a minus 1 आएगा। जब आप 1 अपॉन निकालेंगे तो यहाँ पुट करिएगा 1 अपॉन, ये a minus x नहीं होगा, जहां तक मुझे लगता है a minus 1 होगा, तो मैं करेक्शन कर रही हूँ 1 upon a minus 1 upon 1 upon a minus 1 minus 1। हमने सॉल्व करा तो देखिएगा यहाँ भी एलसीएम a minus 1, यहाँ भी एलसीएम a minus 1 cancel हो जाएगा, ऊपर का a upon a minus 1 बचेगा। इधर आप एलसीएम लेंगे तो 1 माइनस a plus 1 आएगा, यानी 1 और 1 होगा कितना, 2 माइनस a, ऊपर पहुंच जाएगा 2 माइनस a और नीचे बचेगा 1। तो आपका जो आंसर है वो a into 2 minus a upon a minus 1। Basically इसमें हो सकता है उस बच्चे को करेक्ट टर्मिनोलॉजी याद ना हो कि क्या है, बट क्वेश्चन इसी कैटेगरी का था, उसका कहना है। मोस्ट प्रोबेबल जो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन हो सकता है वो शायद F A upon F 1 upon a पूछ रहा होगा। रीजन है कि जब आप इसे पुट करेंगे तो a upon a minus 1, 1 upon a, 1 upon a minus 1, तो ऊपर a upon a minus 1 आएगा एंड अपॉन में जाएंगे तो a से a cancel हो जाएगा, 1 upon a minus sorry 1 minus a आएगा। आप इसको जब सॉल्व करेंगे a upon a minus 1 into 1 minus a, negative common लेके ये कट जाएगा, तो आंसर माइनस ए होना चाहिए। एक क्वेश्चन आपका बच्चों का कहना है कि कॉम्प्लेक्स नंबर से था। इस कॉम्प्लेक्स नंबर में उसने कहा था कि कोई complex number 2x minus 3y plus i x square minus y square बराबर 0 है, तो रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट, तो ये तो बहुत आसान है because ये पार्ट रियल है और ये पार्ट इमेजिनरी। तो ये भी एक क्वेश्चन आया था, मुफ्त के नंबर है अगर ये क्वेश्चन आ रहा है, बहुत सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बच्चों ने बताया है कि एक क्वेश्चन आपका मीडियन से आया था, उसे डेटा तो याद नहीं है लेकिन मीडियन माध्यिका से था, तो मैं मेथड बता दे रही हूँ आपको इसे निकालने का। आपको जो भी डेटा दिया जाता है उसको सबसे पहले या तो असेंडिंग ऑर्डर में आप लगाते हैं या डिसेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग मतलब बढ़ता हुआ ऑर्डर, डिसेंडिंग घटता हुआ। इसके बाद आप चेक करते हैं नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, इवन है या ऑड है। अगर नंबर ऑफ टर्म्स इवन है तो आपका answer n plus 1 by 2 term जो भी है and n plus 3 by 2 term जो भी है उनका एवरेज होता है। लेकिन अगर ऑड है तो आपका आंसर n plus 1 by 2 term होता है, जो भी उसकी वैल्यू है। अगर n आपका ऑड है तो n plus 1 by 2 term होगा, और अगर n आपका इवन है, अच्छा बेटा यहाँ एक गलती हो गया, n आपका इवन है तो n by 2 term and n by 2 plus 1th term का एवरेज होता है। चलिए नेक्स्ट एक क्वेश्चन बच्चों का कहना है कि सीरीज से आया था। इन लोगों को सीरीज तो नहीं पता कौन सी थी। बेसिकली उस सीरीज में ये याद है इन्हें कि 21st term पूछी थी। तो बेटा सीरीज कोई भी हो, दो ही तरह की है, एपी या जीपी। अगर एपी है तो आपको nth term पता है, a plus n minus 1d, a first term, d common difference. और अगर जीपी है तो nth term a r to the power n minus 1 से हम लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बच्चों का कहना है वेक्टर से था, A cross B cross C is equal to A cross B cross C है। कंडीशन पूछ रहा है ये कब ट्रू होगा। सो सबसे पहले देखो बेटा, माइनस का साइन लगा के मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट कम्यूटेटिव नहीं होता है। एंड इसके बाद वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट आप लोगों ने पढ़ी होती है, क्या होती है, first dot third into second minus, लेकिन बाहर माइनस है तो plus first dot second into third. इसी तरह से यहाँ पे first dot third into second minus first dot second into third. दोनों तरफ मैच किया तो ये दोनों टर्म्स कैंसिल हो जाएंगी। उसे उठा के इधर लाए तो A dot B into C minus C dot B into A बराबर 0। दोनों में ही B common है तो B बाहर लीजिए, B cross पहले पर थर्ड वेक्टर होता है तो A और यहाँ C बराबर 0, तो आपका आंसर यही होगा। माइट भी हो सकता है वो ऑप्शन चेंज कर दे, रीजन कि आप यहाँ से अगर माइनस कॉमन लेंगे तो ये B cross A cross C बनेगा, तो आंसर जो भी हो आपका वो ये है। तो बेटा इस तरह से हमने जितने भी क्वेश्चन किए हैं सॉल्व, ये सारे क्वेश्चंस मेमोरी बेस्ड हैं। हमारे पास बच्चों ने जैसे जैसे भेजे हैं वैसे ही हमने आपके साथ डिस्कस किए हैं, इसीलिए इसमें प्रोबेबिलिटी है कि डिजिट्स थोड़ा बहुत चेंज हो सकती हैं। बाकी आप लोगों का जिनका भी पेपर हुआ है और आपको क्वेश्चंस याद रह जाते हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आके उसे हमसे शेयर कर सकते हैं। जितना जल्दी हो सकेगा हम उनके सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आप अपना चेक कर सकते हैं स्कोर क्या जा रहा है। वंस अगेन आपका पेपर इजी आ रहा है तो मोस्ट प्रोबेबल है कि कट ऑफ आपका ऊपर जाएगा। कल आपका एग्जाम जिन बच्चों का है उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। क्वेश्चन जरूर सेंड कीजिएगा ताकि बाकी बच्चों को भी फायदा हो सके। अब हम एक ग्रुप के बाद आपके पास कंसेप्शनल वीडियोस लेकर आएंगे, प्लस the and हम लोग एनडीए के लास्ट ईयर पेपर्स को यहाँ पर टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे। तो आपको लगता है अगर एनडीए से रिलेटेड कोई टॉपिक मुझे करवाना है, कमेंट बॉक्स में आप उसे डिस्कस कर सकते हैं कि कौन सा टॉपिक मैं पहले लेकर आऊं। एंड 23 मार्च से हम लोगों का एनडीए का एक महीने का क्रैश कोर्स शुरू हो रहा है, जिसमें हम लोग आपको रेगुलर बेसिस पर पढ़ाएंगे 6 से 7 घंटे, उसमें कोई ऑफ नहीं है। 25 मार्च से हमारा एक्स ग्रुप का नया बैच शुरू हो रहा है, ऑफलाइन कोर्स है ये, तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हो वो उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।